हेलो एवरीवन, मैम डी यादव और आप देख रहे हैं SURYODAY Success Point। आज की इस क्लास में हम सॉल्व करेंगे कक्षा 5 की गणित और उसका अध्याय नंबर 2। और अध्याय नंबर 2 जो है वो है जोड़ने और घटाना, जोड़ना और घटाना। इस क्लास में आज हम सीखेंगे कि हम संख्याओं को कैसे जोड़ें, बिना हासिल वाली जोड़, सिंपल जो जोड़ होती है वो हम कैसे करें और हासिल वाली जो जोड़ होती है वो हम कैसे करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है क्वेश्चन है 3 2 2 और 4 3 1 को हमें क्या करना है, जोड़ना है। 322 और 421 को हमें जोड़ना है। सबसे पहले यहाँ पे अंक देखिए 2 और 1, और 2 और 1 को हमें जोड़ना है। तो हम फिंगर्स पे काउंट कर सकते हैं। 2 जैसे यहाँ पर हम लेते हैं दो, दो काउंट करना है पहले, 1 और 2, और नीचे कितना है, 1 है, तो हम 1 है ना, तो हम 1 काउंट करेंगे 1। अब टोटल तीनों को काउंट कर लेना है, 1 2 3, कितना हो जाएगा, 2 और 1 कितना हो जाएगा, 3। सिंपल काउंट कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट 2 और 1 को जोड़ा कितना आया, 3 आया। नेक्स्ट हम लेंगे, अब हमारे पास है 2 यहाँ पर और यहाँ पर है हमारे पास 3। अब कैसे काउंट करेंगे, 2 और 3 को काउंट करने के लिए अब हमें करना है 2 और 3 फिंगर पे काउंट करेंगे। पहले तो 2 काउंट करेंगे, 1 और 2, फिर हमें क्या काउंट करना है, 3, 1 2 3, तो कितना कुल कुल हो, कितना हो गया टोटल करेंगे, 1 2 3 4 और 5, कितना हो गया, 2 और 3 को हमने जोड़ा तो कितना आया हमारे पास, 5। नेक्स्ट आगे क्या है, 3 और 4, 3 में हमें क्या जोड़ना है, 4 जोड़ना है। तो 3 में 4 जोड़ने के लिए हम 3 काउंट करेंगे और फिर 4, 1 2 3 और नेक्स्ट है 4, 1 2 3 4, सारे को काउंट करेंगे तो 1 2 3 4 5 6 7, कितना हो गया, कुल टोटल हो गया 3 और 4 कितना हो गया, 7। तो इसका जो आंसर आया वो कितना आया, 753। नेक्स्ट क्वेश्चन लेके देखते हैं। 3 और 2 को हम जोड़ेंगे, 3 और 2 को फिंगर पे आप जोड़ के देखिए तो 3 और 2 को हम जोड़ेंगे, आप को सिंपल फिंगर्स पे नहीं आ रहा तो आप लाइनें खींच के भी आप जोड़ के देख सकते हैं। जैसे 3 और 2 हमारे पास है तो 3 लाइन हम ड्रॉ करेंगे, 1 2 3, और नीचे कितना हमारे पास 2 है तो 2 लाइन हम ड्रॉ करेंगे, 1 और 2, 1 2 3 4 और 5, तो हम यहाँ लिखेंगे 5, तो कितना आ गया, 3 में हम 2 जोड़ा तो 5। ऐसे लाइन्स खींच में भी हम जोड़ सकते हैं सिंपली। वैसे फिफ्थ क्लास में तो आ, आ जाता है हमको, इजीली हम कर सकते हैं। तो 2 और 5 को हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 2 और 5 आएगा हमारा 7, 2 और 5 कितना होगा 7, 4 और 4 कितना होगा, 4 में 4 जोड़ेंगे तो कितना आएगा 8, 2 और 5 7, 4 और 4 कितना हो जाएगा 8। आप लाइन्स खींच के जोड़ सकते हैं, फिंगर्स पे जोड़ सकते हैं, सिंपली आप ऐसे भी काउंट कर सकते हैं।
तो इसका आंसर कितना आया? आठ सौ पिचहत्तर। नेक्स्ट है तीन और चार, और तीन और चार को हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा? तीन और चार हमारा आएगा सात। कितना आएगा? सात। नेक्स्ट है दो में दो जोड़ना है तो दो में दो जोड़ेंगे तो कितना आएगा? चार। दो और दो कितना होगा? चार। फिर तीन और चार को जोड़ा, तीन और चार कितना होगा? सात। तो इसका जो आंसर आया वो आया सात सौ सैतालीस। कितना आया? सात सौ सैतालीस। एंड नेक्स्ट नंबर लेते हैं, next question, four number question, और उसमें भी हमें प्लस करना है, बट ये जो प्लस है वो हासिल वाला है कि हम हासिल वाली कैसे जोड़ करें। ऊपर जो क्वेश्चन हमने किए थे वो बिना हासिल किए थे, सिंपल जोड़ थे, इसमें हमें हम सीखना है हासिल वाला जोड़ हम कैसे करें। तो सबसे पहले आठ और सात को हम जोड़ेंगे, आठ और सात को जोड़ेंगे तो हमारे पास आएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हुआ। फिर सात काउंट करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, पूरा टोटल काउंट करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह और पंद्रह, कुल कितना आया? पंद्रह। तो पंद्रह का हमारा लगाएंगे हम, यहाँ पे लिखेंगे पाँच, क्योंकि पंद्रह हम लिखते हैं ऐसे, और पंद्रह का जो ये पाँच है वो तो हम लिखेंगे नीचे, और ये जो एक है वो कहाँ चला जाएगा? हासिल का। तो यहाँ पे हम लगाएंगे एक हासिल। आठ और सात पंद्रह के पाँच, एक हासिल लगा तो चार और चार आठ, आठ में हम एक जोड़ेंगे तो कितना आएगा? नौ। आठ में हम एक जोड़ेंगे तो नौ। अब नेक्स्ट है नौ और सात, और नौ और सात को हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा? नौ में सात हम प्लस करेंगे तो आएगा सोलह। कितना आएगा? सोलह। नेक्स्ट इसका जो आंसर आया नौ सौ अड़तालीस में सात सौ सैंतालीस हमने जोड़ा तो हमारा कितना आया? सोलह सौ पिचानवे। कितना आया? सोलह सौ पिचानवे। नेक्स्ट ले लेते हैं पांच नंबर क्वेश्चन, और इसमें छह सौ अट्ठानवे में हमें जोड़ना है चार सौ सैंतीस। आठ और सात को जोड़ना है, फिर नौ और तीन को जोड़ना है और छह और चार को हमें जोड़ना है। तो आठ और सात को हमने जोड़ा तो कितना आया? पंद्रह। आठ सात पंद्रह के पांच, हासिल हमारा लगा एक। अब नौ में हम एक जोड़ेंगे तो नौ और एक हमारा दस होगा, दस में हमने तीन जोड़ा, नौ और एक दस, दस और तीन कितना होगा? तेरह। तेरह के फिर हम यहाँ लिखेंगे तीन और एक हमारा लगेगा हासिल। अब हमारे पास कितना हो गया? चार चार छह और एक, जोड़ना है इनको। चार में छह हमने जोड़ा दस आया, दस में हम एक जोड़ेंगे कितना आएगा? ग्यारह। चार और छह दस, दस और एक ग्यारह, तो ग्यारह सौ पैंतीस। कितना हो गया? ग्यारह सौ पैंतीस। नेक्स्ट लेते हैं चार और नौ, चार और नौ को हमको जोड़ना है तो चार और नौ कितना होगा? तेरह के तीन, चार और नौ तेरह के तीन, हासिल हमारा लगेगा एक। सात और सात को जोड़ा, सात और सात चौदह, चौदह में हमने एक जोड़ा, सात और सात चौदह, चौदह और एक पंद्रह के पाँच, सात और सात चौदह, चौदह और एक पंद्रह के पाँच, हासिल हमारा लगेगा एक।
सात और सात चौदह चौदह और एक पंद्रह के पाँच हासिल एक लगा। अब इनको जोड़ना है हमें, नौ और एक कितना होगा? दस, और दस में हम छह जोड़ेंगे तो कितना आएगा? दस और छह होगा सोलह। कितना होगा? सोलह। तो इसका आंसर आया सोलह सौ तिरपन। अब सिंपल हमने सीखा, हासिल वाला भी सीखा, लेकिन अब जैसे ये क्वेश्चन है सेवन नंबर, उसमें हमें संख्या ऐसे लिख के हमें जोड़ने के लिए दे दे। अब क्योंकि संख्या सब में सेम नहीं है, इसमें चार अंक है, इसमें तीन है और इसमें दो है, तो इनको हम कैसे जमाएं और कैसे हम जोड़ें वो हम सीखते हैं। तो हम कैसे इनको जमाएंगे और फिर हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो पहला हम सातवां क्वेश्चन ले रहे हैं जिसमें है सात हजार चार सौ पचास प्लस छह सौ चौंतीस और बत्तीस। तो सबसे पहले हम लिखेंगे सात, सेवन नंबर क्वेश्चन हम यहाँ पे करेंगे। तो सर सात चार पाँच और जीरो। उसके बाद लिखना है छह सौ चौंतीस। तो ध्यान रखना है यहाँ से स्टार्ट नहीं करना आपको कि आप यहाँ लिख दो छह और फिर यहाँ पे तीन और फिर यहाँ पे चार, ऐसा नहीं करना है। ये चार है इकाई अंक पे तो चार यहाँ पे लिखना है, फिर तीन और फिर छह। कभी भी यहाँ से स्टार्ट नहीं करना है, फर्स्ट नंबर से स्टार्ट नहीं करना है, पीछे से आपको लिखते हुए आना है। और नेक्स्ट हमारे पास है बत्तीस, तो बत्तीस का दो यहाँ पे लिखेंगे और तीन हम यहाँ लिखेंगे। बत्तीस को भी यहाँ से स्टार्ट नहीं करना, तो इसको इस तरीके से आपको जमा के सॉल्व करना है। अगर आपने आगे लिखा इधर और फिर प्लस करोगे तो वो क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा, आप उसको आ, नहीं सही होगा वो। आपको इस तरीके से जमाना है। अब इनको हमें प्लस करना है, तो सबसे पहले चार और दो को हम जोड़ेंगे तो चार और दो आएगा छह, पांच और तीन आठ, पांच और तीन को जोड़ा आठ, आठ में हमको तीन जोड़ना है, पांच और तीन आठ, आठ और तीन कितना होगा, पांच और आठ तीन आठ, आठ और तीन ग्यारह का एक, हासिल फिर लगेगा हमारा एक। अब छह और चार दस, दस में हमने जोड़ा एक, दस में एक जोड़ा तो कितना आएगा ग्यारह का एक, हासिल एक, सात और एक आठ, तो इसका कितना आया आठ हजार एक सौ सोलह। क्या आया इसका आंसर, आठ हजार एक सौ सोलह। नेक्स्ट हम लेंगे आठ नंबर क्वेश्चन, और आठ नंबर क्वेश्चन भी सेम इसी तरीके से है, बट इसमें चार संख्या है हमारे पास, इसमें तीन थी, इसमें चार है। सबसे पहली संख्या हम लिखेंगे, पहली संख्या जो है वो है नौ सात चार और दो। उसके बाद में है तैयालीस, तो तैयालीस को इधर से लिखना स्टार्ट करना, तीन यहाँ लिखेंगे और चार हम यहाँ लिखेंगे, यहाँ से नहीं करना है। नेक्स्ट है चार सौ तिरपन, तो तिरपन तीन पाँच और फिर चार, और नेक्स्ट में हमारे पास पाँच, तो ये हमने लिखा है इसको, और अब इसको हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। तो दो और तीन पाँच, पाँच और तीन आठ, आठ और पाँच तेरह, दो और तीन पाँच, पाँच में हमने तीन जोड़ा, दो और तीन पाँच, पाँच और तीन कितना होगा, पाँच और तीन होगा आठ, आठ में हमने पाँच जोड़ा तो कितना आया तेरह के तीन, और हासिल कितना लगेगा एक। वापस जोड़ेंगे, चार और एक पाँच, पाँच और चार नौ, नौ में हमने पाँच जोड़ा तो कितना आएगा चौदह के चार, हासिल फिर लगेगा हमारा एक।
सात और एक आठ, आठ और चार बारह, सात और एक आठ, आठ और चार बारह के दो, हासिल हमारा लगेगा एक, नौ और एक दस, कितना आ जाएगा दस। तो इसका आंसर आया दस हजार दो सौ तैंतालीस। कितना आया? दस हजार, दस हजार दो सौ तैंतालीस, दस हजार दो सौ तैंतालीस।